आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं indiamart कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स के ऊपर। देखते हैं कंपनी कितना डिविडेंड प्रोवाइड करने वाली है या फिर नहीं करने वाली है, और सीधा फिर चलेंगे हम लोग इसके टेबल के ऊपर, डेटा के ऊपर, जहां हम लोग देखेंगे कि इसके वाई ओ वाई बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे किस तरीके के रिजल्ट्स आए हैं। अभी पहले बात कर ले तो यहाँ आपको किसी भी तरह का कोई डिविडेंड प्रोवाइड करती हुई कंपनी नज़र नहीं आ रही है। अब बात करते हैं इसके डेटा के ऊपर, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं कि किस तरीके के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इनके टोटल इनकम निकल के आने वाले हैं। टोटल इनकम में आपकी दो चीज़ें इंक्लूडेड है, which is revenue from operation and the other one is other income. यहाँ अगर हम लोग बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, ये रहे आपके पिछले क्वार्टर के नंबर, ये हैं आपके इस क्वार्टर के नंबर। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि आपको डिक्लाइन देखने को मिल रहा होगा टोटल इनकम में। वहीं वाई ओ वाई बेसिस पे बात करें तो जहाँ वाई ओ वाई बेसिस पे पिछले साल 1974 मिलियन के आसपास इनके टोटल इनकम रहे हैं, वहीं इस साल आपके 2093 मिलियन के आसपास इनके इनकम नज़र आ रहे हैं। जितने भी नंबर्स आपको यहाँ दिख रहे हैं वो सारे ही आपको मिलियन में देखने को मिलेंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं टोटल एक्सपेंसेस के ऊपर। तो टोटल एक्सपेंसेस किस तरीके के आपको नज़र आ रहे हैं, वाई ओ वाई बेसिस पे बात करें अगर हम लोग तो वाई ओ वाई बेसिस पे इनके टोटल एक्सपेंसेस आपको बढ़ते हुए नजर आए हैं और साथ ही साथ यहाँ अगर हम लोग क्वार्टरली बेसिस पे बात करते हैं तो ये आपको घटते हुए दिखे हैं। टोटल एक्सपेंसेस में आपके काफ़ी सारे ऐसे एक्सपेंसेस हैं जो कि जुड़ते हैं, जिनमें से आपके employee benefits expenses, finance cost, depreciation and amortisation expenses and other expenses. उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं net profit for the period के ऊपर। नेट प्रॉफिट की अगर बात करते हैं वाई ओ वाई बेसिस पे तो आपको बेशक यहाँ पे डिक्लाइन देखने को मिला है और साथ ही साथ अगर हम लोग क्वार्टरली बेसिस पे भी बात करें तो भी आपको यहाँ डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, क्योंकि आप देख सकते हैं पिछले साल जो नंबर्स निकल के आ रहे थे वो थे आपके 815 मिलियन के लगभग और इस साल जो नंबर्स हैं वो हैं आपके 743 मिलियन के लगभग। और वही क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे ये आपके थे 851 मिलियन के आसपास और आपको इस क्वार्टर आपको नज़र आ रहे हैं 743 मिलियन के आसपास। तो ये तो हो गया आपके net profit for the period, या फिर आप कह सकते हैं नेट प्रॉफिट के बारे में। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं इनके ईपीएस किस तरीके के निकल के आ रहे हैं। तो ईपीएस आप देखेंगे बेशक आपको यहाँ घटते हुए नजर आएंगे, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं 28 से ये आपको 24 होते हुए नजर आए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, एंड वहीं क्वार्टरली बेसिस पे भी आपको सिमिलर चीज़ें नज़र आ रही होगी। तो आज की वीडियो में हमने इस कंपनी के बारे में जो भी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स रहे थे उसके बारे में डिस्कस किया है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर किसी और भी वीडियो से रिलेटेड, आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.